Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 3 सितंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। सेशन की शुरुआत हमेशा की तरह क्वेश्चन ऑफ द डे से करते हैं। इसका आंसर आपको अभी कमेंट बॉक्स में करना है। पूछ रहे हैं कि भारतीय बैंकिंग एवं वित्त संस्थान कहाँ स्थित है? Where is the Indian Institute of Banking and Finance IIBF located? Options हैं कोची, कोलकाता, मुंबई या फिर हैदराबाद। तो जल्दी से आप आंसर कर दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। और इसी तरह के क्वेश्चन यदि आप प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर जरूर ज्वाइन करें। Current Affairs Funda नाम से हमारा टेलीग्राम चैनल है। In which event did Nishad Kumar win his second successive silver medal at the Paralympic Games? Paralympic खेलों में निषाद कुमार ने किस स्पर्धा में अपना लगातार दूसरा रजत पदक जीता? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है हाई जंप। आपको जानना चाहिए हाई जंपर निषाद कुमार, इन्होंने टी फोर सेवन कैटेगरी में अपना सेकंड सक्सेसिव सिल्वर मेडल जीता है पैरालंपिक गेम्स में और इनका सीजन का बेस्ट एफर्ट भी रहा है 2.04 मीटर के साथ। आपको जानना चाहिए इन्होंने सिल्वर मेडल जीता था टोक्यो पैरालंपिक्स में भी 3 साल पहले। टी फोर सेवन उन कंपटीटर्स के लिए होता है जिन जो एल्बो के बिलो या फिर रिस्ट एम्प्यूटेशन जिनमें होता है। इससे पहले आपको जानना चाहिए कि प्रीति पॉल, इन्होंने इतिहास रचा है और ये first Indian women track and field athlete बन गई हैं जिन्होंने 2 मेडल जीते हैं पैरालंपिक्स में। इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता 200 मीटर टी थ्री फाइव कैटेगरी में और इससे पहले हमने देखा था कि इन्होंने इंडिया का फर्स्ट एथलेटिक्स मेडल जीता था पैरालंपिक ट्रैक इवेंट में, जब इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता women's T three five hundred metre competition में। ठीक है, इसी के साथ ये केवल दूसरी इंडियन वुमेन बन गई हैं जिन्होंने 2 मेडल्स जीते हैं और दोनों ही ब्रॉन्ज हैं किसी सिंगल पैरालंपिक्स में। इनसे पहले अवनी लेखारा ये कारनामा कर चुकी हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता और ब्रॉन्ज मेडल जीता। What colour is the new flag of the Supreme Court of India? Bharat के सर्वोच्च न्यायालय का नया झंडा किस रंग का है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है नेवी ब्लू। आपको जानना चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया द्रौपदी मुर्मू ने नया फ्लैग और insignia Supreme Court of India का अनवेल किया है। Seventy fifth year Supreme Court of India अपने स्टैब्लिशमेंट के सेलिब्रेट कर रहा है। ठीक है, तो नया झंडा और नया लोगो, तो ये जो नया झंडा और नया लोगो है ये जस्टिस एंड डेमोक्रेसी को सिंबलाइज करता है। इसको National Institute of Fashion Technology New Delhi द्वारा कंसेप्चुलाइज किया गया है। इसमें अशोक चक्र और आइकॉनिक सुप्रीम कोर्ट बिल्डिंग और बुक ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन भी दर्शाया गया है। जो सुप्रीम कोर्ट का फ्लैग है इसमें एक संस्कृत श्लोक भी लिखा है, यतो धर्मस्ततो जय, जिसका मतलब है where there is a dharma there is a victory.
नेवी ब्लू में है ये जो फ्लैग है और जो सिम, जो सिंबल है, ठीक है। और इसके सेंटर में सुप्रीम कोर्ट की बिल्डिंग है, अशोक चक्र है उसके ऊपर और बुक ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। आपको जानना चाहिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ पचास को अस्तित्व में आया। Which country won the S A F F under twenty championship football tournament? किस देश ने S A F F under twenty championship football tournament जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी बांग्लादेश। आपको जानना चाहिए बांग्लादेश एस ए एफ एफ यानी कि South Asian Football Federation under twenty championship football tournament का नया चैंपियन है। इन्होंने होस्ट नेपाल को चार एक से हराया है फाइनल में। तो कहाँ पर हुई ये प्रतियोगिता? नेपाल में। और ये पहली दफ़ा है जब बांग्लादेश ने इस चैंपियनशिप को जीता है। नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, भारत, मालदीव्स और भूटान, इन्होंने इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट किया है। आपको बता दें भारत ने ये प्रतियोगिता 2019, 2022 और 2023 में जीती हुई है। ये एक बाइनियल फुटबॉल चैंपियनशिप है, यानी कि सा-, दो साल में एक बार होती है मेल फुटबॉलर्स के लिए जो भी अंडर एज ऑफ ट्वेंटी होते हैं। The women's Asian Champions Trophy 2024 hockey tournament will be held in which city? महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी 2024 हॉकी टूर्नामेंट किस शहर में आयोजित किया जाएगा? सही आंसर ऑप्शन सी राजगीर है। आपको जानना चाहिए विमेंस एशियन चैंपियंस ट्रॉफी 2024 hockey tournament ये राजगीर बिहार में आयोजित किया जाएगा 11 से 20 नवंबर के बीच में। और ये पहली बार है जब कोई इंटरनेशनल हॉकी टूर्नामेंट बिहार में आयोजित किया जा रहा है। 2010 में इसकी शुरुआत हुई थी women's Asian Champions Trophy hockey tournament की, और इस बार ये एट्थ एडिशन है इस प्रतियोगिता का, जिसमें छः एशियन कंट्रीज पार्टिसिपेट कर रही हैं। बाकी आपको जानना चाहिए Asian Champions Trophy 2024 men's hockey tournament ये Hulunbuir People's Republic of China में आयोजित होगा। अच्छा, first ever global women's kabaddi league ये हरियाणा में आयोजित की जाएगी। इसका ऑफिशियली नाम है ग्लोबल प्रवासी विमेंस कबड्डी लीग। पंद्रह से ज़्यादा कंट्रीज़ की जो फीमेल एथलीट्स हैं वो इसमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। Which state in India won the PATA Gold Award 2024 for its online contest Holiday Heist? Bharat के किस राज्य ने अपनी ऑनलाइन प्रतियोगिता हॉलीडे हीस्ट के लिए पाटा गोल्ड अवार्ड 2024 जीता है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी केरल। आपको जानना चाहिए केरल टूरिज्म को पैसिफिक एशिया ट्रेवल एसोसिएशन यानी कि पाटा गोल्ड अवार्ड 2024 दिया गया है डिजिटल मार्केटिंग कैंपेन कैटेगरी में इसके ऑनलाइन कॉन्टेस्ट हॉलीडे हीस्ट के लिए। कहाँ पर? बैंकॉक थाईलैंड में। वहीं नेपाल टूरिज्म बोर्ड को Pacific Asia Travel Association gold award मिला है sustainable tourism for livelihood recovery project category में। ये जो पैसिफिक एशिया ट्रैवल एसोसिएशन है एक not for profit membership based association है that acts as a catalyst for the responsible development of travel and tourism to, from and within the Asia Pacific region.
What is the name of the AI powered shopping assistant chatbot launched by Amazon in India? Bharat में अमेजॉन द्वारा लॉन्च किए गए एआई संचालित शॉपिंग असिस्टेंट चैटबॉट का नाम क्या है? सही आंसर ऑप्शन डी है रिफस। देखिए, अमेजॉन ने अपना एक generative AI chatbot Rufus Indian based customers के लिए जारी किया है। तो इस चैटबॉट में आप जो भी आपकी डिमांड है, जो भी आप सर्च करना चाहते हैं, वो आप चैटबॉट पर बता सकते हैं और वो आपके लिए लिंक जनरेट कर सकता है या फिर सजेशंस बता सकता है। साथ ही आपको जानना चाहिए कि रिलायंस जियो ने हाल ही में अनाउंस किया है कि हमें एक अपना आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टूल्स लॉन्च कर रहे हैं जिसका कलेक्टिवली नाम है Jio Brain. Which hobby is being promoted through the Deendayal Sparsh Yojana? Deendayal Sparsh Yojana के माध्यम से किस प्रवृत्ति को बढ़ावा दिया जा रहा है? सही आंसर ऑप्शन सी है फिलेटली, यानी कि स्टाम्प कलेक्टिंग। आपको जानना चाहिए जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट है, इन्होंने फिलेटली स्कॉलरशिप स्कीम लॉन्च की है दीनदयाल स्पर्श योजना के तहत। तो इसका मकसद है जो स्टूडेंट्स हैं उनमें फिलेटली यानी कि स्टैम्प कलेक्टिंग की जो हॉबी है या जो हैबिट है उसको डेवलप करना। तो ये जो प्रतियोगिता है ये छः से नौ तक के बच्चों के लिए है और इसमें स्कॉलरशिप भी प्रोवाइड की जाएगी। फिलेटली आप सभी बता ही दिया है मैंने कि collection and study of postal stamps, post marks and related material से कहलाता है। अच्छा, यहाँ पर आप मैं मेंशन करना भूल गया स्पर्श, ठीक है, स्पर्श का मतलब क्या है, यहाँ पर आप राइट साइड में देखिएगा, scholarship for promotion of aptitude and research in stamps as a hobby, ये नोट कर लीजिएगा आप। Which city in Nepal was declared the first healthy city by WHO? Nepal के किस शहर को डब्ल्यू एच ओ द्वारा पहला स्वस्थ शहर घोषित किया गया? सही आंसर ऑप्शन बी है धुलीखेल। देखिए, डब्ल्यू एच ओ ने धुलीखेल म्यूनिसिपैलिटी जो कि काभ्रे पलांचोक डिस्ट्रिक्ट में आता है, इसे नेपाल की फर्स्ट हेल्थी सिटी डिक्लेयर किया है और एशिया की सेकंड हेल्दीएस्ट सिटी है ये। धुलीखेल म्यूनिसिपैलिटी, इसने एक कैंपेन इनिशिएट किया था कि हमें हेल्थी सिटी बनना है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन द्वारा इसे 2021 से ही मॉनिटर किया जा रहा है और अब जाकर इसे टैग प्राप्त हुआ है। और आपको जानना चाहिए कि ये नेपाली के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि रिपोर्ट में ऐसा बताया जा रहा है कि नेपाल जो है थर्ड मोस्ट पोल्यूटेड कंट्री है पूरे वर्ल्ड में। India is financing hydro power projects in Delft, Nainativu and Analaitivu islands of which country? Bharat किस देश के डेल्फ्ट, नैनातीवु और अनालाईतीवु द्वीपों में जल विद्युत परियोजनाओं का वित्त पोषण कर रहा है? सही आंसर ऑप्शन डी है श्रीलंका।
आपको जानना चाहिए श्रीलंका में जो भारत के हाई कमिश्नर हैं संतोष झा, इन्होंने first payment for hybrid power projects hand over की है श्रीलंका को। ठीक है, यहाँ पर जो डेल्थ, नैनातीवू और अनाइतीवू आइलैंड्स जो हैं यहाँ पर एनर्जी नीड्स को पूरा करने के लिए प्रोजेक्ट्स चला रहे हैं, तो भारत की ओर से फंडिंग यहाँ पर दी जा रही है। तो ये तीन आइलैंड्स श्रीलंका में है और यहाँ ये जो है नेशनल ग्रिड से कनेक्टेड नहीं है, तो भारत ने 11 मिलियन यूएस डॉलर की असिस्टेंस इस प्रोजेक्ट के लिए दी है। साथ ही मिस्टर झा राय भाषा मल्टी एथनिक स्कूल को भी विजिट किया है, ये भी श्रीलंका में ही है और इंडियन ग्रैंड असिस्टेंस के तहत इसको बनाया गया है। Who has been appointed as the first female government spokesperson in Iran? Iran में पहली महिला सरकारी प्रवक्ता के रूप में किसे नियुक्त किया गया? सही आंसर ऑप्शन डी है फतेह मोहाजेरानी। आपको जानना चाहिए ईरान में पहली बार कोई महिला गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन बनी है और जो ईरान के प्रेसिडेंट हैं मसूद पेजेस्कियन, इनकी सजेशन पर और इनके अप्रूवल के साथ फ़तेह मोहाजेरानी इनको फर्स्ट फीमेल गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन नियुक्त किया गया है। ईरान की अगर हम बात करें, कैपिटल तेहरान है और करेंसी है ईरानियन रियल। ईरान में पहले मेरे ख्याल से 1979 से पहले के टाइम पर ईरान काफ़ी मॉडर्न हुआ करता था। मॉडर्न मतलब इन द सेंस मतलब जितने रिस्ट्रिक्शंस जो हैं आजकल महिलाओं पर, ठीक है, इतने रिस्ट्रिक्शंस नहीं वहाँ पर हुई करती थी, ठीक है। उसके बाद से फिर दोबारा उस दौर में पहुँच गए हुए जहाँ पर काफ़ी रिस्ट्रिक्शंस हैं। तो अब आप देख रहे हैं कि इतने सालों बाद जो है कोई फर्स्ट गवर्नमेंट स्पोक्स पर्सन महिला अब बनी है 2024 में जाकर। तो पहले ईरान ऐसा नहीं था जैसा अब है। Which country in South East Asia recently announced 3 new deputy prime ministers? दक्षिण पूर्व एशिया के किस देश ने हाल ही में 3 नए उप प्रधानमंत्रियों की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन बी है वियतनाम। आपको जानना चाहिए कि वियतनाम ने 3 नए डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स अनाउंस किए हैं, बुई थानजुन, हो डुक फोक और न्यूयेन हुआ बिन। इसी के साथ 2 पहले भी थे, तो 5 डिप्टी प्राइम मिनिस्टर्स हो गए हैं। जो यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं फाम मिन चिन, इनके अंडर में कार्य करेंगे। जो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं टो, आ, टो लैम, ये जनरल सेक्रेटरी भी हैं, आ, जो जिन्हें हम वियतनाम का टॉप लीडर बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए महत्वपूर्ण है, इनके नाम तो महत्वपूर्ण नहीं है, बस ये महत्वपूर्ण है कि 3 डिप्टी प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर बनाए गए हैं। अच्छा, मैं देख रहा था कि वियतनाम में लगभग 80 से 85% तक की जो पॉपुलेशन है वो किसी भी धर्म को नहीं मानती है। वियतनाम की बात करें, कैपिटल हनोई है, वियतनामीज डोंग यहाँ की करेंसी है। For the fiscal year 2025, Moody's ratings raised India's GDP growth projection to what percentage? वित्तीय वर्ष 2025 के लिए मूडीज रेटिंग ने भारत की जीडीपी वृद्धि का अनुमान कितने प्रतिशत तक बढ़ा दिया है? सही आंसर ऑप्शन सी है 6.6%।
आपको जाना चाहिए मूडीज़ रेटिंग्स ने जो रियल जीडीपी ग्रोथ प्रोजेक्शन है भारत के लिए 2024 के लिए 7.2% बताया है, पहले 6.8% बताया हुआ था, और 2025 के लिए जो हमारा क्वेश्चन है वो 6.6 बताया, पहले 6.4 बताया था। ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन का आंसर 6.6 है। What is the new maximum time set by central government for addressing a grievance from a citizen? किसी नागरिक की शिकायत के समाधान के लिए केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित नया अधिकतम समय क्या है? सही आंसर ऑप्शन सी है 21 डेज। देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो हमारे जो हम सिटीजन लोग हैं, हमारी कोई ग्रीवेंस है, कोई परेशानी है, ठीक है, तो उसका सोल्यूशन अब 21 दिन में हो जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। यूपीए के टाइम में 60 डेज़ हुआ करता था और फिलहाल जो करंट टाइम था 2020 में ये थर्टी डेज फोर्टी फाइव डेज़ था और फिर 2022 में 30 डेज़ कर दिया गया था। मतलब यूपीए के टाइम में 60 डेज़ था, फिर उसके बाद 45 डेज़ किया गया 2020 में, फिर 2022 में 30 डेज़ किया गया और अब कर दिया गया है 21 डेज़। तो गवर्नमेंट को लगभग 30 लाख पब्लिक ग्रीवेंसेस ईच ईयर प्राप्त होती हैं अपने centralised public grievance redress and monitoring system पर। देखिए आप कैंडिडेट, आप एस्पिरेंट्स हैं, प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको इन सब बारे में पता होना चाहिए कि किसी चीज़ की कंप्लेंट करनी है कहाँ पर करती है, क्योंकि ये हमारे जो पर्सनल लाइफ है उससे भी जुड़ी रहती है। मान लीजिए हम कहीं जाते हैं या फिर कोई रिलेटिव है उसको कोई दिक्कत आ रही है, ठीक है, तो आप पढ़े लिखे हैं, इससे आपका एक अलग व्यक्तित्व बनता है कि हाँ ये जो है नॉलेजेबल है, इसको ये चीज़ें जानते हैं। जैसे एक ही मैंने आपको बता दिया, तो ये तो आपकी डेली लाइफ में कहीं भी आपका सामना हो सकता है, किसी से आप बता सकते हैं कि भाई ये ये पोर्टल है, यहाँ पर आप अपना ग्रीवेंस डाल सकते हैं। मेरे पास अभी पिछले हफ्ते एक फ्रॉड कॉल आई थी, कोई साउथ इंडियन बात कर रहा था, तो वो कह रहा था कि आपका नंबर बंद हो रहा है क्योंकि कुछ इलीगल एक्टिविटी आपके नंबर से प्राप्त हुई है। तो मैंने फिर जानकारी प्राप्त की कि भाई पूरी डिटेल मांगी उनसे, मैंने क्या इलीगल एक्टिविटी प्राप्त की, कह रहे कि आधार नंबर बताओ तब बताएंगे, तो मैंने बताया नहीं, मैं समझ गया कि फ्रॉड है। तो फिर मुझे ये पता था कि चक्षु पोर्टल पे हम इस तरह की शिकायत कर सकते हैं, ठीक है, तो हमने चक्षु पोर्टल पे कर दी। अब बाकी सरकार का है कि वो आगे किस तरह का उस पर कार्रवाई करती है नहीं करती है, पर एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन और एक पढ़े लिखे इंसान के तौर पर हमें ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। आप लोग तो तैयारी कर रहे हैं तो आपको इन सब चीज़ों से पता होना चाहिए कि किस चीज़ की शिकायत हम कहाँ कर सकते हैं, ठीक है, कौन-कौन सी हमारे पास हेल्पलाइन है ताकि हम किसी को बता सकें। With which country did India recently sign MOU to enhance cooperation in the field of tourism? Bharat ने हाल ही में पर्यटन के क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने के लिए किस देश के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? सही आंसर ऑप्शन सी मलेशिया है। आपको जानना चाहिए भारत और मलेशिया ने मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया है, जिसके तहत दोनों ही देश टूरिज्म के क्षेत्र में अपनी जो कोऑपरेशन है, जो सहयोग है, उसे आगे बढ़ाएंगे। मलेशिया में बहुत लोग जाते हैं भारत के, लगभग सबसे ज़्यादा जो टूरिस्ट है मलेशिया में भारत से ही जाते होंगे। स्टार्टिंग के टॉप थ्री कंट्रीज़ में तो भारत ही होगा। Minister of tourism and culture कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत।
Who has been nominated as a director on the Central Board of the Reserve Bank of India by the central government? केंद्र सरकार द्वारा भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड में निदेशक के रूप में किसे नामित किया गया है? सही आंसर ऑप्शन डी है नागराजू मदिराला। सेंट्रल गवर्नमेंट ने नागराजू मदिराला, जो कि सेक्रेटरी हैं department of financial services, ministry of finance, government of India में, इन्हें director on the central board of Reserve Bank of India nominate किया है डॉक्टर विवेक जोशी के बदले। बाकी आप जानते हैं जो सेंट्रल बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का, इस तरह से है, श्री शक्तिकांत दास गवर्नर हैं, फिर चार डिप्टी गवर्नर्स हैं, M D Patra, M R Rao, T Ravishankar और Swaminathan ji. For quarter first 2024-25, what was the percentage increase in the All India House Price Index year over year? 2024-25 first quarter के लिए अखिल भारतीय आवास मूल्य सूचकांक में साल दर साल कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई? सही आंसर ऑप्शन बी है 3.3%। देखिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया अपना क्वार्टरली हाउस प्राइस इंडेक्स जारी किया है जिसका बेस ईयर 2010-11 है और ये 2024-25 के फर्स्ट क्वार्टर के लिए लॉन्च किया है। 10 मेजर मेजर सिटीज़ से डाटा यहाँ पर कलेक्ट किया जाता है। तो all India house price index ये 3.3% बढ़ा है फर्स्ट क्वार्टर में 2024-25 के। अगर हम इसे कंपेयर करें 4.1% था प्रीवियस क्वार्टर में और 5.1% था एक साल पहले। जो एनुअल एचपीआई ग्रोथ है ये वेरी कर रहा है सिटीज़ टू सिटीज़, तो सबसे हाईएस्ट 8.9% रहा कोलकाता में और लोएस्ट रहा माइनस वन पॉइंट सेवन परसेंट दिल्ली में। अगर हम सिक्वेंशियल, ठीक है, यानी कि क्वार्टर और क्वार्टर बेसिस पर देखें तो ऑल इंडिया एचपीआई 1.8% बढ़ा है फर्स्ट क्वार्टर में 2024-25 में 10 सिटीज़ में, और 9 सिटीज़ में जो है हाउस प्राइसेस में राइज देखने के मिला है इस लेटेस्ट क्वार्टर में। मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, बेंगलुरु, अहमदाबाद, लखनऊ, कोलकाता, कानपुर and Kochi. Which Indian state government announce the implementation of the Subhadra scheme? किस भारतीय राज्य सरकार ने सुभद्रा योजना लागू करने की घोषणा की? सही आंसर ऑप्शन ए है उड़ीसा। तो आपको जाना चाहिए उड़ीसा गवर्नमेंट, जहाँ के चीफ मिनिस्टर मोहन माझी हैं, इन्होंने सुभद्रा स्कीम को इम्प्लीमेंट करने का अनाउंसमेंट कर दी, जिसके तहत अगले पाँच सालों तक पचास हज़ार रुपये प्रोवाइड किए जाएंगे लगभग वन करोड़ महिलाओं को जो 21 से 60 साल के बीच की होंगी। ठीक है, तो पर एनम दस हज़ार रुपये दिए जाएंगे टू इंस्टॉल टू इंस्टॉलमेंट्स में, पाँच हज़ार तो दिए जाएंगे राखी पूर्णिमा पर, पाँच हज़ार दिए जाएंगे इंटरनेशनल वीमेंस डे पर आठ मार्च को। टोटल आउटले इस स्कीम कितनी है? पचपन हज़ार आठ सौ पच्चीस करोड़। सुभद्रा स्कीम जो है बीजेपी गवर्नमेंट का जो हाल ही में इलेक्शन हुए थे लेजिस्लेटिव असेंबली के, उसका एक पोल प्रॉमिस था और आप सभी जानते हैं कि 24 साल का जो रूल था नवीन पटनायक का, ठीक है, वो ख़त्म किया है बीजेपी ने।
सुभद्रा स्कीम तो आप वैसे भी तुक्का लगा सकते हैं, मान लीजिए एग्जाम में आपको नहीं पता है कि सुभद्रा स्कीम, ठीक है, तो ऑप्शन में उड़ीसा आपने देखा तो आपने देखा कि हाँ पुरी टेम्पल सुभद्रा, तो वहाँ से आप कनेक्ट कर सकते हैं और सही कर सकते हैं। टू द पॉइंट क्वेश्चंस और उनके आंसर देख लेते हैं। MUDA scam is related to which state? Answer is Karnataka. इसका मतलब है मैसूर अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी। तो कर्नाटक के जो चीफ मिनिस्टर हैं सिद्धरामैया, ये इस स्कैम में जो है प्रोसिक्यूशन इनका हो रहा है। Panda diplomacy related to which country? China. Orangutan diplomacy related to which country? Malaysia. India's first Formula 4 night street race will be held in which city? Chennai. C Jam Sahib Memorial Youth Exchange Programme started by India with which country? Answer is Poland. आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर किया। इसी तरह से पार्टिसिपेट करते रहिए। चलिए टू द पॉइंट क्वेश्चन देख लेते हैं, इन्हें आपको कमेंट बॉक्स में ट्राई करना है। When is the skyscraper day celebrated? Who is India's first civilian space tourist? Who has been appointed New Zealand bowling coach for test series in India? Union Minister Jyotiraditya Scindia inaugurated shooting range in which city named after double Olympic medalist Manu Bhaker? Which cricketer surpassed Daniel Vettori to become the leading wicket taker among left arm spinners across all formats? तो इन पांचों क्वेश्चन के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करने हैं। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आपको आता है तो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। विजेता बैच जो कि बैंकिंग अवेयरनेस स्पेशल बैच है हमारा स्टार्ट जो है current affairs funda ऐप पर, और इसमें कंप्लीट बैंकिंग अवेयरनेस हम आपको प्रोवाइड करा रहे हैं वीडियोस फॉर्मेट में भी और पीडीएफ फॉर्मेट में भी। स्टार्टिंग के टू लेक्चर्स का डेमो पीडीएफ और वीडियोस आप देख सकते हैं हमारी current affairs funda ऐप पर ही। हर एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, इंश्योरेंस भी इसमें कवर है और इंडियन इकोनॉमी की जो की कंसेप्ट्स हैं वो भी इसमें कवर किए गए हैं जो एसएससी रेलवेज में पूछे जाते हैं। तो थ्री डबल नाइन में आप ये कोर्स प्राप्त कर सकते हैं हमारी current affairs funda ऐप से। साथ ही यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF, monthly PDF और हर महीने के banking and economic awareness PDF चाहते हैं तो current affairs funda का वन मेंबरशिप प्लान आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या फिर फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा। आपको बता दें इस वन मेंबरशिप प्लान के तहत जितना भी हमारा पीडीएफ कंटेंट है वो हम आपको एक साल तक के लिए प्रोवाइड कराते हैं, जिसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट आउट भी निकलवा सकते हैं। इसके लिए चाहे तो आप current affairs funda ऐप को यूज़ कर सकते हैं या फिर अपने लैपटॉप या सिस्टम की मदद से वेब लॉगिन भी कर सकते हैं। कोई भी आपका एग्जाम हो, बैंकिंग, एसएससी, रेलवे, स्टेट पीसीएस, जहाँ पर भी जनरल अवेयरनेस या Current Affairs पूछे जाते हैं, सभी एग्जाम्स के लिए हमारा पीडीएफ कंटेंट काफ़ी यूजफुल है। इसमें हम आपको कैटेगरी वाइज क्विज भी प्रोवाइड करा रहे हैं। तो एक बार अगर आपने हमारे Current Affairs पढ़ लिए, उनके बाद इन क्विज को अटैम्प्ट किया, तो यकीन माने आपका Current Affairs सेक्शन काफ़ी स्ट्रॉन्ग हो जाएगा, काफ़ी अच्छा आप स्कोर कर पाएंगे अपने आने वाले एग्जाम्स में। कोई भी अगर आप जानकारी चाहते हैं हमारे कोर्स से संबंधित तो हमारा कस्टमर केयर नंबर है eight double four eight one six nine one double eight. इस पर आप व्हाट्सएप कर, कर सकते हैं या फिर कॉल करके भी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज में आप सभी डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ हमारे current affairs funda की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें, अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अवश्य बताइएगा। Thank you guys.